नमस्कार साथियों, मैं मास्टर vinod sir हाजिर हूँ एक और नए महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। देखिए, इस टॉपिक में आज हम बात करेंगे महान दार्शनिक प्लेटो, यानी महान दार्शनिक प्लेटो हैं, ये काफ़ी उपयोगी और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है साथियों। इस टॉपिक के अंत तक आप बने रहें। ये topic NET, JRF, first grade, second grade, MA तथा बीए की परीक्षाओं के लिए अति उपयोगी टॉपिक है। देखिए साथियों, जो यह तस्वीर आप देख रहे हैं, ये महान दार्शनिक प्लेटो की तस्वीर है। ये पूरी महान दार्शनिक प्लेटो हैं, इनकी तस्वीर है और काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है साथियों। देखिए, इनके गुरु हैं, इनका गुरु का नाम है महान दार्शनिक सुकरात। क्या नाम है साथियों? महान दार्शनिक सुकरात हैं। और ये सुकरात जो हैं, इन्हें एनिटस नामक राजा ने, एनिटस नामक राजा ने विषपान करा दिया था, जिससे इनकी मृत्यु हो गई थी। तो साथियों, टॉपिक को पूरा देखें, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। देखिए साथियों, ये हैं प्लेटो, महान दार्शनिक प्लेटो। इन प्लेटो का जन्म 427 ईसा पूर्व एथेंस यूनान में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? एथेंस यूनान में हुआ था। इनके बचपन का नाम अरिस्टोक्लीज, यानी अरिस्टोक्लीज था, जबकि इनके शिष्य का नाम अरिस्टोटल था। देखिए, तो यहाँ ये लिखा हुआ है कि इन अरबी भाषा में इन्हें अफलातून, यानी अरबी भाषा में इन्हें अफलातून कहा जाता है, तथा प्लेटो का अर्थ इनके गुरु सुकरात ने सुंदर और सुडोल बताया था। क्या बताया था? सुंदर तथा सुडोल बताया था। एक प्रश्न आता है इनका कि प्राचीन राजनीति दर्शन के जनक कौन हैं, यानी प्राचीन राजनीति दर्शन के जनक या पिता प्लेटो माने जाते हैं, जबकि इनके बारे में और फैक्ट्स हैं वो क्लियरिटी से आप समझ लीजिए। देखिए, यहाँ पे दे रखा है ये कि जबकि राजनीति विज्ञान के जनक अरस्तु माने जाते हैं। क्या बताया हमने आपको? प्राचीन राजनीति दर्शन के जनक प्लेटो, जबकि राजनीति विज्ञान के जनक अरस्तु। व्यावहारिक राजनीति विज्ञान के जनक ऑब्लिक नई, देखिए व्यावहारिक राजनीति जनक यानी जो व्यावहारिक राजनीति विज्ञान है के जनक अरस्तु माने जाते हैं। नई राजनीति विज्ञान अथवा आधुनिक राजनीति विज्ञान के जनक साथियों मैकियावेली माने जाते हैं। आपको ये लाइनें पूरी तरह समझ में आ गई होंगी। यानी प्राचीन राजनीति दर्शन के पिता प्लेटो, जबकि राजनीति विज्ञान का जनक अरस्तु, व्यवहारिक राजनीति विज्ञान के जनक अरस्तु, नई राजनीति या आधुनिक राजनीति विज्ञान के जनक साथियों मैकियावेली माने जाते हैं। इन टॉपिकों को आप अच्छे से समझ लें। देखिए, ये देखेंगे, ये लिखा हुआ है सुकरात। सुकरात है साथियों, ये इनके गुरु थे। सुकरात कौन थे? इनके गुरु थे। एनिटस नामक राजा ने इन्हें विषपान करा दिया था। क्या करा दिया था? विषपान करा दिया था। इन्होंने एक संस्था खोली थी, संस्था का नाम था संस्था अकादमी। क्या थी साथियों? अकादमी था। इस अकादमी को यूरोप का प्रथम विश्वविद्यालय होने का गौरव प्राप्त था। क्या है साथियों? यानी यूरोप का यदि कोई प्रथम विश्वविद्यालय था वो है अकादमी, जिसे किसने स्थापित किया था? प्लेटो ने।
आगे आप देखिए, इसमें प्रवेश हेतु, इसमें प्रवेश हेतु किस विषय की जानकारी होना अति आवश्यक थी, तो वह है गणित। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो साथियों, टॉपिक को अंत तक देखें। इसकी जितनी भी पुस्तकें, सभी पुस्तकों की हमने एक ट्रिक आपको पेश की है, ये ट्रिक आपको अंत तक कामयाब बनाएगी, देखना। आगे इनकी पुस्तकें हैं, पुस्तकों में सबसे इंपॉर्टेंट पुस्तक है साथियों इनकी रिपब्लिक। कौन सी है? रिपब्लिक। इसका एक दूसरा नाम है डिकाइसन। क्या नाम है साथियों? डिकाइसन है। ये जो इसकी पुस्तक है रिपब्लिक, ये दस भागों में, दस भागों में विभक्त है तथा ये संवाद शैली में लिखी हुई है। कौन शैली में लिखी हुई है? संवाद शैली में लिखी हुई है। और इसी पुस्तक में आदर्श राज्य का वर्णन मिलता है। आदर्श राज्य, और आदर्श राज्य में इन्होंने बताया है, आदर्श राज्य में इनका दार्शनिक राजा क्या बताया है? जो आदर्श राज्य की जो पुस्तक है इनकी, इसमें दार्शनिक राजा का उल्लेख मिलता है। ये युवा अवस्था में लिखी गई इनकी पहली पुस्तक थी। देखिए काफी अच्छा और महत्वपूर्ण टॉपिक है साथियों, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। इसके बाद इनकी अगली पुस्तक है और उस पुस्तक का नाम है लॉज। क्या नाम है साथियों? लॉज पुस्तक है। जो ये लॉज पुस्तक है, ये देखिए, ये काफी इंपॉर्टेंट पुस्तक है। ये इनकी अंतिम समय में लिखी गई पुस्तक है दी लॉज। ये बारह भागों में विभक्त है। इसका मतलब पहली दस भागों में थी और ये कितने में है? बारह में। इसका मतलब ये इसकी सबसे बड़ी किताब है या इनका सबसे बड़ा ग्रंथ है। इसी पुस्तक में उप आदर्श राज्य का या द्वितीय सर्वश्रेष्ठ राज्य की कल्पना की गई है, यानी उप आदर्श राज्य या द्वितीय सर्वश्रेष्ठ राज्य की कल्पना इनकी पुस्तक दी लॉज में मिलती है। देखिए वृद्ध अवस्था में लिखा गया ये सबसे बड़ा ग्रंथ था इनका, यानी वृद्धावस्था में लिखा गया सबसे बड़ा ग्रंथ था। इसके बाद इसकी तीसरी और अति महत्वपूर्ण पुस्तक एक और है, यानी यह है स्टेट्समैन। यानी स्टेट्समैन, यानी कुल मिलाकर इसकी पहली पुस्तक रिपब्लिक, दूसरी the laws और तीसरी स्टेट्समैन। ये तीन ही पुस्तक साथियों इसकी अति महत्वपूर्ण पुस्तकों में से एक है जो बार बार परीक्षा में पूछी जाती हैं। इसके बाद इसकी एक पुस्तक है मिनो, क्रीटो, फीडो और प्रोटोगोरस, ये भी इसकी एक पुस्तक मानी जाती है। तो कुल मिलाकर इसकी पुस्तक है, एक है सोफिस्ट, आठवीं पुस्तक है इनकी सोफिस्ट। आगे दे रखा है, अब इनके बारे में काफी अच्छे अच्छे प्रश्न सामने आएँगे। मैक्सी ने प्लेटो को सुकरात, यानी मैक्सी ने कहा है प्लेटो में सुकरात पुनः जीवित हो उठा। ये देखिए पिछली बार नेट की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, प्लेटो में सुकरात पुनः जीवित हो उठा। तो साथियों इसमें आपने एक लाइन और सुनी होगी, प्लेटो ने अपने आप को बोला था कि मैं, मैं दास पैदा नहीं हुआ हूँ, स्वतंत्र पैदा हुआ हूँ। और इन्होंने कहा है, और सबसे अच्छी बात है कि मैं सुकरात के युग में पैदा हुआ हूँ। कुछ एक लाइन है जो पेपर में बारीकी से इनकी पूछ जाती है। अब देखेंगे इसकी अध्ययन पद्धतियाँ, प्लेटो की अध्ययन पद्धतियाँ कौन कौन सी हैं ये देखेंगे। प्लेटो की जो अध्ययन पद्धतियाँ हैं, पहली है संवाद शैली, यानी ये संवाद शैली में लिखते थे। दार्शनिक शैली कौन सी?
यानी संवाद शैली है पहली इनकी, दूसरी है इनकी दार्शनिक शैली, तीसरी निगमनात्मक शैली और एक है वर्णनात्मक शैली। कुल मिलाकर के ये सभी शैली बार बार परीक्षा में प्रश्न आता है, यदि ये आ जाए कि इनकी कौन सी अध्ययन पद्धति नहीं थी, तो इसमें देखिए प्लेटो की है संवाद शैली, दार्शनिक शैली, निगमनात्मक और वर्णनात्मक। तो ये इनमें से, से पूछ सकता है, इनमें से तीन तो दे देगा प्लेटो की और एक दे देगा अरस्तु वगैरह जो भी है उनकी। आगे देखिए प्लेटो के विभिन्न सिद्धांत, जो प्लेटो के विभिन्न सिद्धांत हैं वो देखिए एक बार। न्याय का सिद्धांत कौन सा है? न्याय का सिद्धांत, यानी आप लोगों में याद दिला दूँ, न्याय के सिद्धांत के संबंध में अन्य पहले भी न्याय के सिद्धांत के बारे में अपनी विचार प्रकट कर चुके हैं, तो उनके बारे में आपको याद दिला दूँ थोड़ा सा। तो परंपरागत न्याय सिद्धांत दिया था पोलीमार्क्स ने। किसने दिया था? पोलीमार्क्स ने। और उन्होंने कहा था इस पोलीमार्क्स ने कि मित्रों के साथ मित्रों मित्रों के साथ अच्छा व्यवहार तथा शत्रुओं के साथ में बुरा व्यवहार। देखिए मैं आपको इसे एक बार दिखा देता हूँ, यहाँ पे लिख रहा है ये, देखिए मित्रों के साथ अच्छा तथा शत्रुओं के साथ में बुरा व्यवहार करना चाहिए, ऐसा पोलीमार्क्स ने कहा है। तो कुल मिलाकर के इनके ग्रंथ है जो काफी महत्वपूर्ण ग्रंथ है साथियों, जो ये पेपर में बारीकी से पूछे जाते हैं। देखिए अब आप देखेंगे इनके बाद में दे रखा है अपने न्याय सिद्धांत में आत्मा के इन्होंने तीन गुण स्वीकार किए हैं। कितने गुण स्वीकार किए हैं? तीन। ये पिछली बार सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड की दोनों परीक्षाओं में पूछे गए थे राजस्थान में। तो पहला है ज्ञान, विवेक या दार्शनिक। कुल मिलाकर इसका मतलब है जो व्यक्ति ज्ञानी होगा यानी वो विवेकशील होगा, और वही कौन होगा? दार्शनिक यानी राजा होगा। दूसरा बताया उन्होंने मनोवेग, जो लोग मनोवेगी होंगे उसमें साहस होगा, और साहस वाले व्यक्ति कौन होंगे? सैनिक वर्ग में आएँगे। और एक है तृष्णा, तृष्णा का मतलब होता है संयम, यानी तृष्णा है और संयम है, उन लोगों को उत्पाद वर्ग में रखा गया था। इन्होंने तीन प्रकार के आत्मगुण बताए हैं अपने न्याय के सिद्धांत में, तो वो बताए हैं विवेक, विवेक, साहस और संयम। विवेक, साहस और संयम। विवेक जो रखते हैं वो दार्शनिक होंगे, राजा होंगे, और साथ ही जिनके पास साहस होगा, लड़ने की शक्ति होगी, वो सैनिक वर्ग में होंगे। और संयम जो उत्पाद करने की क्षमता रखते हैं साथियों, उन्हें उत्पाद वर्ग में रखा गया था। आगे देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत इनका कार्य विशिष्टि का सिद्धांत। ये पेपर में बारीकी से पूछा जाता है कि कार्य विशिष्टि का सिद्धांत किसने दिया था। तो साथ ही इसमें प्रधान गुणों के कारण कार्य, यानी इन्होंने बताया कि प्रधान गुणों के कारण कार्य विशिष्टि का जो सिद्धांत है वो अति महत्वपूर्ण हुआ है। वो कैसे हुआ है? इन्होंने कहा था कि जो व्यक्ति जिस वर्ग में आता है उसे उस वर्ग का काम अपनी नियता नियमता से या भलीपूर्वक कर लेना चाहिए, तभी राज्य आगे बढ़ेगा। जरा देखना एक बार, देखिए इसमें प्लेटो ने कहा है जो जिस वर्ग में आता है उसे उसी वह काम करना चाहिए, यानी जो जिस वर्ग में आएगा उसे वो काम करना चाहिए। जैसे क्या दिया गया आगे देखना एक बार, जैसे विवेक है तो दार्शनिक बनो, यानी जिसमें विवेक है, ज्ञान है, दिमाग है तो वो राजा बनेगा, साहस है तो वो सैनिक बनेगा, और साथ ही जो संयम रख रहे हैं वो उत्पाद वर्ग में बनेंगे। तो उन्होंने कहा था कि जो जिस वर्ग में आता है उसे अपने वर्ग का काम करना चाहिए, वो उसे अपना ही वर्ग, अपना ही काम का जो तत्व है वही लेना चाहिए। आगे देख रखा साथियों इनका अहस्तक्षेप का सिद्धांत। कौन सिद्धांत साथियों? अहस्तक्षेप का सिद्धांत, यानी दूसरों के काम में हस्तक्षेप मत करो, यानी दूसरों के काम में टांग मत लगाओ, ऐसा इन्होंने कहा है। अर्थात दूसरों के कार्य में टांग नहीं लगाना चाहिए, यही इनका एक न्यायवादी सिद्धांत था। देखिए साथियों इसमें एक विचारक हैं जिन्होंने कहा है नॉट कार्ल पॉपर हैं। क्या नाम है साथियों का? कार्ल पॉपर हैं। क्या नाम है? कॉल पापर। ये कार्ल पॉपर ये कह रहे हैं आलोचना में कहा है कि यह स्वप्नदर्शी है। क्या है स्वप्नदर्शी? कि जिसको जो काम दिया गया वो ही काम करे, ऐसा तो सपने में भी नहीं हो सकता। सपने में सोच लीजिए, बस काम करने वाले नहीं है। आलोचना करते हुए इसके लिए कहा था कार्ल पॉपर ने कि ये स्वप्नदर्शी है। क्या है स्वप्नदर्शी? कि कोई दूसरे की कोई दूसरे के प्रति टांग ना लगाए, टांग जरूर लगाएगा, चाहे काम खुद पे ना हो लेकिन दूसरे के काम में जरूर टांग लगाता है इंसान, ऐसा इसके संबंध में कहा गया है। देखिए सकारात्मक उपाय, इन्होंने सकारात्मक उपाय क्या बताए हैं? एक बताया है शिक्षा, शिक्षा में सकारात्मक उपाय बताए हैं, प्राथमिक शिक्षा, और प्राथमिक शिक्षा में इन्होंने क्या क्या दिया गया है तो आप देखना। इन्होंने कहा है साथियों जो प्राथमिक शिक्षा है वो दो वर्गों को दी जाएगी, यानी और वो जीरो से बीस वर्ष होगी, यानी जीरो से बीस वर्ष होगी। यह दार्शनिक वर्ग तथा सैनिक वर्गों को दी जाएगी, केवल दार्शनिक और सैनिक वर्गों को। दार्शनिक जो राजा होंगे, सैनिक जो देश की रक्षा करेंगे, उन्हीं के लिए दिया जाएगा, लेकिन उत्पाद वर्ग को ये शिक्षा देने के से इनकार करता है। देखिए उच्च शिक्षा, यानी शिक्षा को दो भागों में बांटा है, एक तो यानी सामान्य शिक्षा यानी जिसे प्राथमिक शिक्षा कहा गया है, और एक है उच्च शिक्षा। साथियों 20 वर्ष से 50 वर्ष तक की शिक्षा है जो उच्च शिक्षा होगी, इसमें कहा गया है ये केवल दार्शनिक हेतु दी दी जाएगी, और इसमें से उसे हटा दिया गया है सैनिकों को। क्यों? आप देखिए साथियों, यदि सैनिक 50 वर्ष तक पढ़ेगा तो देश की रक्षा कब करेगा? तो बिल्कुल इन्होंने अपने इस उच्च शिक्षा में से केवल और केवल किसको शिक्षा देने की बात कही है? दार्शनिकता को, यानी जो राजा होंगे, जो विवेकशील व्यक्ति होंगे, वही लोग पढ़ेंगे, उत्पाद वर्ग वाले नहीं। नोट आप लोग देखना, इसमें दे रखा है, अभी इसे समझो क्या दे रखा है। नोट दार्शनिक तथा सैनिक वर्गों को प्लेटो ने अभिभावक वर्ग कहा है। तो पेपर में कई बार पूछा जा चुका है कि प्लेटो ने अभिभावक वर्ग में कौन से दो वर्ग रखे हैं, दार्शनिक और सैनिक वर्ग को अभिभावक वर्ग भी कहा है। साथ ही एक कोटेशन है, काफी अच्छी कोटेशन है, वो देखना। क्या कोटेशन है? ये कोटेशन है, इसकी परिभाषा प्लेटो ने कहा है। प्लेटो ने कहा है शिक्षा व्यक्ति का आध्यात्मिक भोजन है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये परीक्षा के लिहाज से वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है साथियों, वीडियो के अंत तक जरूर देखें आप। अब कहा इन्होंने शिक्षा के संबंध में मानसिक रोग का मानसिक उपचार है शिक्षा। किसने कहा है? ये दोनों ही विचार प्लेटो के हैं। पहला विचार है शिक्षा व्यक्ति का आध्यात्मिक भोजन है, और दूसरा है मानसिक रोग का मानसिक उपचार है शिक्षा। अब देखिए आगे, आलोचना। आलोचना क्या है?
आलोचना में क्या कहा गया है? प्लेटो केवल दो ही वर्गों को शिक्षा देने की बात करते हैं, इसकी ये आलोचना भी है और निश्चित रूप से है भी, क्योंकि उत्पाद वर्ग को ये शिक्षा नहीं देने की बात करता है। अब इसके हैं नकारात्मक, नेगेटिव जो उपाय हैं वो देखिए। नेगेटिव में क्या बताया इन्होंने, ये देखना है नकारात्मक उपाय यानी साम्यवाद, साम्यवाद और साथ ही प्रतिबंध। साम्यवाद और प्रतिबंध दो बताए हैं। साम्यवाद का मतलब है यानी संपत्ति अधिक न रखना और परिवार पर प्रतिबंध। तो देखना जरा इसे एक बार देखिए, ये कह रहा है इसमें यानी परिवार और संपत्ति, परिवार और संपत्ति पर प्रतिबंध की बात करता है ये, जरा कैसे करता है और वो आप इसे समझें तो इसमें बताया गया है कि राजा को परिवार से मुक्त रखना चाहिए और राजा को संपत्ति से भी मुक्त रखना चाहिए। यदि राजा को संपत्ति दी जा, अधिक दी जाएगी तो राजा निरंकुश हो जाएगा और काम अच्छा नहीं करेगा। परिवार और उनको परिवार भी नहीं दिया जाएगा। यदि उनके बाली बच्चे होंगे, उनकी औलादें होंगी तो वो हमेशा औलाद के लिए काम करेंगे, इसलिए नहीं होना चाहिए। देखिए प्लेटो ने यानी प्लेटो यानी इसमें अरस्तु ने इसका क्या करते खंडन करते हुए एक कहा है, इसका विचार है अरस्तु का। क्या कहा अरस्तु ने इसके लिए कि प्लेटो का पुत्र होने से गोद लिया पुत्र अच्छा है, यानी प्लेटो के पुत्र से गोद लिया हुआ पुत्र अच्छा है, ऐसा अरस्तु ने कहा था। क्यों कहा था? क्योंकि ये बताया गया है कि जो राजा होगा, जो दार्शनिक होगा, उसका अपना पुत्र नहीं होगा साथियों, वो आश्रमों में से लाई गई औलाद होगी जिस जिसके लिए वो निष्पक्ष रूप से काम करेगा। तो इसलिए उन्होंने कहा है प्लेटो का पुत्र होने से गोद लिया पुत्र अच्छा है साथियों। उदात्त झूठ का प्रचार सिद्धांत, एक और सिद्धांत इनका उदात्त झूठ का प्रचार सिद्धांत, वो देखिए वो क्या है। उदात्त झूठ के प्रचार में उन्होंने कहा है साथियों कि दार्शनिक वर्ग सोने से, सैनिक वर्ग चांदी से तथा उत्पाद वर्ग तांबे से बनाए जाएं। तो ये उदात्त झूठ का जो प्रचार का सिद्धांत है साथियों कि दार्शनिक वर्ग कैसे बना होगा, सोने से, सैनिक वर्ग चांदी से और उत्पाद वर्ग किससे बना होगा साथियों, तांबा से बना होगा, ऐसा इसमें कहा गया है। अब आप देखोगे प्लेटो के समस्त विचारों में दार्शनिक विचार सर्वाधिक मौलिक है, ऐसा पोस्टर ने कहा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है साथियों। ऐसा किसने कहा था? पोस्टर महोदय ने कहा था। क्या कहा था कि इनका जो दार्शनिक विचार है वो सबसे मौलिक विचार माना गया है। अब आप देखिए आगे, राजा के अधिकार, यानी जो राजा के अधिकार हैं वो क्या हैं, राजा कैसा होना चाहिए साथियों, ये बताया गया है विवेक का साधन है राजा, कि राजा के पास विवेक होना चाहिए। साथ ही राजा को कानून से मुक्त होना चाहिए, कि कानून उसके ऊपर हावी नहीं होना चाहिए राजा के ऊपर, यानी राजा क्या है अपने खुद विवेक से काम करेगा और राजा पर कोई कानून नहीं होना चाहिए। साथियों जनमत के बंधनों से मुक्त होना चाहिए, यानी जनमत के जो बंधन है उनसे भी राजा को मुक्त होना चाहिए। और न्याय का संरक्षण, साथियों राजा ही न्याय करेगा और राजा ही सर्वोपरि होगा, ऐसा इन्होंने अपने इस सिद्धांत में बताया है। राजा के जो अधिकार दिए गए हैं। एक है विभाजित रेखा का सिद्धांत, साथ ही ये भी काफी महत्वपूर्ण सिद्धांत है इसका विभाजित रेखा का सिद्धांत। और एक दिया इन्होंने तीन सेब का सिद्धांत, ये वेरी इंपॉर्टेंट सिद्धांत है, कई बार पेपर में आ जाता है विभाजित रेखा का सिद्धांत। और एक है साथी उनका तीन सेब का सिद्धांत। जो तीन सेब का सिद्धांत इन्होंने बताया था कि जो एक सेब पकी है एक सेब कच्ची है और एक सड़ी हुई है। तो साथियों ये कहता है कच्ची सेब को अभी मत खाइए क्योंकि इसे पकने दीजिए, और पकी हुई सेब खाने के लिए कहता है, जबकि सड़ी हुई सेब के लिए कहता है कि इसे फेंक दीजिए। तो साथी साथियों तीन सेब का सिद्धांत इसका कई बार पेपरों में पूछा जा चुका है। आप देखेंगे इसके उप आदर्श राज्य का सिद्धांत। उप आदर्श राज्य का जो सिद्धांत है साथियों, ये दिया है इसका the laws में, यानी जो इनकी लॉज पुस्तक है साथियों, एक काफी इंपॉर्टेंट पुस्तक मानी जाती है रिपब्लिक के बाद, और ये इसका वृद्धावस्था में लिखा गया सबसे बड़ा ग्रंथ है जो बारह भागों में डिवाइड है। साथियों हम कम से कम इस पर चालीस हजार लाइकों की घोषणा करते हैं साथियों, चालीस हजार लाइक। देखिए अब इसमें देखेंगे, इसमें उपादर्श के राज्य के सिद्धांत में इन्होंने क्या बताया है, यानी जो इन्होंने पहले अपना जो रिपब्लिक में जो सिद्धांत दिया था दार्शनिक राजा का, उसमें इन्होंने बदलाव कर दिया था उप आदर्श राज्य में। तो क्या बदलाव किया जरा देखना, इसमें इन्होंने बदलाव किया है कि कानून का शासन, कि बाद में क्या है कानून के शासन की बात करने लग गए हैं, जबकि दार्शनिक राजा के संबंध में कहते थे कि राजा ही सर्वोपरि होगा। एक करा कि भौगोलिक संरचना, भौगोलिक संरचना का मतलब है स्थलों को समुद्र से दूर होना चाहिए। फिर साथियों इन्होंने अपनी जनसंख्या के बारे में बताई है, ये जनसंख्या कई बार पेपर में पूछी जा चुकी है, पचास चालीस, यानी कितनी होनी चाहिए, पचास चालीस जनसंख्या होनी चाहिए एक क्षेत्र में। आगे दे रखा है विवाह तथा परिवार, यानी अभी इसमें कह रहा है, पहले तो कह रहा कि इन्हें विवाह से मुक्त होना चाहिए, परिवार नहीं होने चाहिए राजा के, जबकि उप आदर्श राज्य के सिद्धांत में उन्होंने कहा है कि राजा के विवाह होने चाहिए, उनका परिवार भी होना चाहिए, लेकिन विवाह पैंतीस वर्ष की आयु के लिए बात कर रहा है। कितने साथियों, पैंतीस वर्ष की। फिर कह रहा है ये धार्मिक व्यवस्था भी होनी चाहिए। कैसा होना चाहिए, धार्मिक व्यवस्था, लेकिन बाद में उस बात को पलटते हुए आदर्श राज्य के सिद्धांत को तो इन्होंने कहा है कि संपत्ति का उदय भी कर दिया जाना चाहिए, कि राजाओं को संपत्ति भी दी जानी चाहिए। तो साथियों काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक था, कैसा लगा आपको ये टॉपिक? देखिए साथियों हमारा टॉप, हमारा चैनल है G K by vinod sir। क्या है, G K by vinod sir। देखिए G K by vinod sir, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। साथियों हमने आपको बीच में डिस्टर्ब नहीं किया था, बहुत ही कम समय में और काफ़ी सटीक टॉपिक है साथियों। तो thank you साथियों, हम आपको पॉलिटिकल साइंस के सभी वीडियो पेश करेंगे जो आपको अति महत्वपूर्ण रहेंगे नेट, जेआरएफ तथा फर्स्ट ग्रेड की परीक्षा के लिए। Thank you साथियों, धन्यवाद।